हेलो फ्रेंस खुशी नेटिंग क्रियेशन में आपका स्वागत है देखे फ्रेंस आज हम यह ड्रेस बनाना सिखेंगे यह हमने एक नंबर लडुगो पाल जी की ड्रेस बनाई है और देखे कितनी प्यारी हमारी यह ड्रेस बनी है इस ड्रेस को आप छोटे या बड़े किसी लडुगो पाल जी की ड्रेस में बना सकते है इसमें देखे हमने जो यह राउंड बनाया था पप स्टिच का यह हम एक राउट बनाने के बाद फिर हम यह रांड बनाएंगे और उसके बाद यजो हमनी दो राउंड बनाए इन्हें हम बढ़ाते हुए आगे जाएंगे तो ये हमारे बड़े लड़ो गुपाल जी की ड्रेस बन जाएगी और बनी हुई बहुत ही प्यारी लगती है और बन कर जल्दी कम्प्लीट होती है तो चली बनाना स्टार्ट करते हैं देखे लूप बनाएंगे और अब हम इसमें बारा चेन बनाएंगे ये एक बनाई दो तीन च्यार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा अब दो चेन हम एक्स्ट्रा लेंगे और देखे अब हम यहाँ पर धागा लेंगे और थर्ड चेन के अंदर हम हाफ डबल क्रोशि हमने बनाया तीनों में से हमने एक साथ धागा निकाल दिया फिर नेक्स्ट में जाएंगे नेक्स्ट में भी हम तीन लूप हो गए हमारे पास अब हम तीनों में से एक साथ निकालेंगे तो इस तरह से हमारा हाफ डबल क्रोशिया बनेगा और हम हर एक चेन के अंदर ये बन क्रोशिया बनाएंगे पहले हम दो चेन लेंगे टर्न करेंगे धागा लेंगे और सेम प्लेस पर हम दो बार बनाएंगे इस तरह से धागा लेंगे नेक्स चेन में जाएंगे यहां पर भी हम दो बार लेंगे फिर सेम प्लेस पर हम बनाएंगे यह दो बार बनाया धागा ले 6 half double crochet होंगे, देखिए, round हमारा complete हो चुका है, अब हम यहाँ पर 2 chain बनाएंगे, 1, 2, धागा लेंगे, अब हम हर एक chain के अंदर, 1-1 single half double crochet बनाएंगे, तो यह हमारे पास 26 है, तो 26 हम half double crochet बनाकर complete करेंगे, हर एक chain में 1-1 single crochet, देखिए, 3 round हमारे बनकर complete हो चुके हैं, अब हम इसके 4th round में हैं, और 4th round में हम पहले 2 chain बनाएंगे, धागा लेंगे, और next chain में हम half double crochet बनाएंगे, तो यह total हमारे पास 2 बन गे, फिर से बनाएंगे, 3, फिर से बनाएंगे, 4, यह 4 हमने single crochet बनाया, धागा लेंगे, 5 chain हम यहाँ पर skip करेंगे, 1, 2, 3, 4, 5, और 6, चटी chain के अंदर हम यहाँ पर half single crochet बनाएंगे, एक बार बनाया, sorry double crochet, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, sorry 8 बनाएंगे, यहाँ पर हमने 8 बनाएं, धागा लेंगे, और 5 chain हम skip करेंगे, 1, 2, 3, 4, 5, और 6 चेन में हम यहाँ पर single crochet बनाएंगे, half double crochet बनाएंगे, एक, देखी, यह 4 हमने single crochet, half crochet बना लिया है, अब यहाँ पर हमारे पास यह total 16 half double crochet बन कर आया है, 4, 4 हमारे front में है, और 8 हमारे back में, अब हम यहाँ पर 2 chain बनाएंगे, और हर एक chain के अंदर half double crochet बनाएंगे, 16 है, तो 16 बनाकर हम यह complete करेंगे, इस तरह से, इस तरह से बनाते हुए, हम यह round complete करेंगे, चोली हमारी बन कर complete हो चुकी है, और चोली के end में, हमारे पास यहाँ पर 16 chain बनी है, और अब हम इसमें, फर्स चेन के साथ हम यहाँ पर, देखें, नेक्ट धागा जॉइंट करेंगे, इस तरह से 3 chain बनाएंगे, 1, 2, 3, धागा लेंगे, और सेम chain के अंदर ही हम यहाँ पर, double crochet बनाएंगे, 2, फिस से बनाएंगे, 3, 4, 5, 5 हमने देखें यहाँ पर, double crochet बनाया, अब जो हमने 3 की chain बनाई थी, इसकी 3rd chain में हम crochet हूँ क डालेंगे, और इसे यहाँ पर हम इस तरह से complete करेंगे, complete किया, 1, 2, 3 chain लेंगे, और धागा लेंगे, नेक्स chain में जाएंगे, नेक्स chain में भी हम फिस से बनाएंगे, 1, 2, 3, 5 double crochet बनाया, फिर से यहाँ पर यह first double crochet है, इसकी हुक में हम डालेंगे, chain में, और यहाँ पर इसे complete करेंगे, 1, 2, 3, फिर नेक्स में जाएंगे, तो यहाँ पर हमारे पास 16 chain है, और 16 chain में हम इसी तरह से, 5-5 double crochet का पफ बनाकर, राउंड कम्प्लीट करेंगे, देखिए इस तरह से, तो यह हम बनाते हुए, यह राउंड कम्प्लीट करेंगे, देखिए राउंड हमारा कम्प्लीट हो चुका है, अब हम इसमें यह जो हमने तीन chain बनाई है, इसे हम यहाँ पर, slip stitch करेंगे, देखिए, इस तरह से, वन चेन लेंगे और यहाँ पर हम धागे को कट करेंगे, देखिए इस तरह से यह बनी है, अब हमारे यहाँ पर हमारे पास 16 पफ बन कर आए हैं, अब हम इसके उपर यहाँ पर वर्क करेंगे, यहाँ पर हमने 3 chain बनाई थी यहाँ पर हम आगे work करेंगे तीन chain बनाईगे, 1, 2, 3, 3 chain बनाई धागा लेंगे और अब हम यहाँ पर half double crochet बनाईगे, देखिए एक बार बनाया, एक बार और बनाईगे तो यह हमने 2 बार half double crochet बनाया, अब हम इन 3 को एक साथ complete करेंगे 2 chain बनाईगे और फिर से हम 3 बार यहाँ पर half double crochet बनाईगे एक बार बनाया, एक बार और बनाया, 2, एक बार और बनाया, 3 यह 3 हो गए, हम 3 को एक साथ complete करेंगे फिर धागा लेंगे next chain में जाएंगे next chain में भी हम इसी तरह से तीन बार half double crochet बनाएंगे एक बार बनाया, दो बार बनाया, तीन बार बनाया, इन तीनों को हम चारो धागों को एक साथ complete करेंगे एक, दो chain लेंगे और फिर से हम तीन बार half double crochet बनाएंगे, एक बार बनाया, दो, तीन, फिर से complete करेंगे तो इसी तरह से बनाते हुए हम ये round complete करेंगे, धागा लेंगे, next chain में जाएंगे और तीन बार हम half double crochet बनाएंगे, एक बार बनाया, ये दो, तीन, तीनों को हम एक साथ complete करेंगे, एक, दो chain बनाएंगे, और फिर से हम यहाँ पर एक, दो, तीन, फिर से complete करेंगे, तो इसी तरह से देखें, हम ये puff की कली बनाते हुए, ये round complete करेंगे, देखें, round हमारा बनकर complete हो चुका है, और अब हम इसे यहाँ पर बीच में, देखें, ये जो हमारी दो chain बनाए थी, यहाँ पर बीच में हम इसे slip stitch करेंगे, अब हम यहाँ पर तीन chain लेंगे, और देखें, पहले हमने तीन, half double crochet बना कर एक किया था, लेकिन अब हम अलग- ये दो बनाए, एक और तीन, देखें इस तरह से, अब हम यहाँ पर दो chain लेंगे, और फिर से तीन double crochet complete बनाएंगे, एक, दो, तीन, धागा लेंगे, नेक्स चेन में जाएंगे, नेक्स चेन में भी हम इसी तरह से, एक, दो, तीन, देखें, बीच में हमने कोई भी चेन नहीं ले है, एक, दो, फिर से हम यहीं पर, same place पर, एक, दो, तीन, इस तरह से बनाते हुए, हम यह round complete करेंगे, देखें, round हमारा complete हो चुका है, और अब हम यहाँ पर इसे, थर्ड चेन के साथ, स्लेव स्टिच करेंगे, वन चेन लेंगे, और धागे को हम यहाँ पर कट करेंगे, देखें, अब हम इसमें next धागा joint करेंगे, यह हम यहाँ पर जो हमने दो की चेन बनाई थी, यहाँ पर joint करेंगे, एक, दो, तीन चेन लेंगे, और यहाँ पर हम डबल क्रोशिय बनाएंगे, देखें, दो बन गए, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, देखेंगे, साथ हमने यहाँ पर डबल क्रोशिय बनाया, अब हम क्रोशिय उपर दो बार धागा लेंगे, और देखेंगे, जो हमारा यह वाला हमने पर्शन बनाया था, नीचे वाली लाइन, इसमें हम दो बर धागा लेके, और यह वाला स्पेस, देखेंगे, यहाँ पर हमारे यह दो पफ आपस में मिलते हैं, यहाँ पर हम ट्रिपल क्रोशिय बनाएंगे, एक बार बनाया, एक हमने कम्प्लीट किया, फिर से धागा लेंगे, और हम नेक्स्ट में जाएंगे, यहाँ पर हम फिर से एक, देखें इस तरह से, एक बार बनाया, दो, तीन, च्यार, पाँच, छे, साथ, देखें, साथ डबल क्रोशिय बनाएंगे, फिर से हम ट्रिपल क्रोशिय बनाएंगे, यहाँ पर, देखें, नीचे, जिस कली के उपर हम यह साथ डबल क्रोशिय बनाएंगे, उससे पहले वाले यहाँ पर, यहाँ पर हम ट्रिपल क्रोशिय बनाएंगे, एक बार बनाया, दो बार, तीन बार, फिर नेक्स्ट में जाएंगे, नेक्स्ट में हम यहाँ पर साथ ड जोइंट करेंगे फिर हम इस कली पर बनाएंगे तो यहां पर जोइंट करेंगे तो इस तरह से बनाते हुए हम यह राउंड कम्प्लीट करेंगे देखिए फ्रेंज ड्रेस हमारी बनकर complete हो चुकी है और round भी हमारा complete हो गया था और इसी के साथ हमने गले पर भी किनारी बनाकर देखी complete की है यह किनारी मैंने आपको कोई बार बताया है बनाना इसमें हमने हर एक stitch के अंदर दो दो बार single crochet बनाकर ये किनारी बनाई है और देखे कितना प्यारी हमारी ये ड्रेस बनी है उम्मीद है फ्रेंड्स आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगे मेरी वीडियो पसंद आया तो मेरी वीडियो को लाइक करे चैनल को सब्सक्राइब करे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थेंक यू